Hello students, आज इस video में हम food science and technology NET exam के सिलेबस में से यूनिट वन का टॉपिक एट्थ Canning को detail में पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Canning Canning एक फूड प्रिजर्वेशन का मेथड है जिसमें हम फूड को प्रोसेस्ड करते हैं एंड हार्मेटिकली सील करते हैं कंटेनर्स में through the agency of heat. Canning provide करता है shelf life typically ranging from one to five years and ये शेल्फ लाइफ बढ़ भी सकती है अंडर स्पेसिफिक सर्कमटांसेस। Canning में हीटिंग, आप, हमने आपको बताया कि through the agency of heat. Heating का क्या प्रिंसिपल है कि सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं हीटिंग की वजह से। एंड परमानेंटली सीलिंग या फिर हार्मेटिकली सीलिंग का क्या पर्पस है कि जो री इन्फेक्शन हो, होने के चांसेस होते हैं वो भी इनकी वजह से नहीं होते हैं। Canning क्यों की जाती है? जो फ्रेश fruits एंड vegetables होते हैं उनमें high percentage of water and जिसे आप बोल सकते हो कि मॉइस्चर कंटेंट प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से वो फ्रेश fruits एंड vegetables हैं जो हाईली पेरिशेबल बनते हैं। अगर उन fruits एंड vegetables की स्किन है जो सरफेस है वो वीक हो है या फिर किसी डिजीज़ के कारण थोड़ी बहुत वीक है एंड किसी बर्ड्स किसी इंसेक्ट के कारण उसे डैमेज कर दिया गया है, तो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे वो उसके अंदर पेनिट्रेट कर जाएंगे एंड अपनी ग्रोथ स्टार्ट करेंगे, जिससे फूड स्पॉयल होना स्टार्ट हो जाता है। जो Canning है वो इसलिए की जाती है कि जो स्पॉयलेज माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनसे fruits एंड vegetables को, जो Canning fruits एंड vegetables हैं, दूर रखा जा सके, ठीक है। फूड को है जो प्रिजर्व कर सक, किया जा सके by the application of heat so that it can be safely eaten at the later time. जो सेफ्टी है वो कंज्यूमर के लिए प्राइमरी कंसर्न है जब हम फूड को कैन कर रहे हैं। history क्या है Canning की? During the first year of Napoleonic war, तब जो फ्रेंच गवर्नमेंट थी उसने एक ऑफ़र किया कि जो उन्होंने एक अवार्ड रखा बारह हज़ार फ्रेंच का, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि जो भी इंसान ऐसा डिवाइस या फिर ऐसा इफ़ेक्टिव या चीप मेथड बनाएगा जिससे हम लार्ज अमाउंट ऑफ फूड को प्रिजर्व कर सकें, उसे बारह हज़ार रुपये इनाम में दिए जाएंगे। तो क्योंकि वहाँ पे क्या था कि large number of armies of the period required increased and regular supply of quality food, तो इसलिए फूड था जो लार्ज अमाउंट में ख़राब हुए जा रहा था, तो इसलिए उन्होंने बारह हज़ार रुपये का जो था फ्रेंच गवर्नमेंट ने इनाम रखा कि जो भी इंसान चीप और इफ़ेक्टिव मेथड बनाएगा लार्ज फूड को प्रिजर्व करने के लिए उसे इनाम दिया जाएगा। तो जो निकोल्स अपार्ट थे वो एक फ्रेंच कन्फेक्शनरीज और ब्रियोर थे, तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि जो कुक्ड इन फूड है इनसाइड द जार वो स्पॉयल नहीं हो रहा जब तक हम उसकी सील नहीं हटा रहे, ठीक है। तो a glass jar which is refer to, उससे फिर Appertization बोला गया एंड उसके नाम पर उसके उसके बाद उसको Canning बोला गया। Appertization में उनमें क्या, उन्होंने क्या किया था, फूड को सील कर दिया था, हार्मेटिकली सील कर दिया था एक कंटेनर में। तो जब तक उसको उन्होंने सील नहीं हटाई तब तक फूड है जो ख़राब नहीं हुआ, तो उसे Appertization बोला गया। अब उसे हम Canning से जानते हैं। तो आपको अगर कोई पूछे कि Canning का जो आविष्कार किसने किया था, वो निकोल्स अपार्ट से अपार्ट अपर्ट थे, जिन्होंने 1809 में इनको इन्होंने आविष्कार किया था। fruits कौन कौन से कैन किए जा सकते हैं, कैंड किए जा सकते हैं, जो लो एसिड फूड होते हैं, मतलब कि जिनकी पीएच रेंज 5.0 टू 6.8 होती है, जैसे कि मीट, फिश, पोल्ट्री, डेयरी, ठीक है, ये सारे फूड हैं जिन उनको कैन किया जा सकता है, लो एसिड फूड में आते हैं जी। एंड एसिड फूड जिनकी पीएच वैल्यू है जो 4.5 से 3.7 के विचकार होती है, जिसके fruits, pear, orange and tomato, मतलब कि जिनमें एसिटिक एसिड की जो मात्रा है ज़्यादा होती है, जैसे कि जिनमें आपको मैं सिंपल में बताऊं जिनमें खट्टापन ज़्यादा होता है उस फूड को हम एसिड फूड बोलेंगे। हाई एसिड फूड, इसमें जैसे कि पिकल्ड प्रोडक्ट्स हो गए, फर्मेंटेड fruits हो गए, जिनकी pH value ranging from 3.7 down to 2.3। Also jam and jellies भी हाई एसिड फूड में आती हैं। ये तीन तरह के फूड हैं जो कैन Canning के लिए यूज़ किए जाते हैं। अब हम पढ़ेंगे Canning के process को कि कैसे Canning होती है, ठीक है, उसके फ्लो चार्ट के थ्रू। फ्लो चार्ट मैंने इस तरह से बनाया हुआ है, आप समझने की कोशिश कीजिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम सिलेक्ट करते हैं उन fruits एंड vegetables को जिन जो कि राइप हों, फ्रेश हों, फर्म हों एंड मैच्योर्ड हों। उन पे कोई ब्लीमिशेस नहीं होनी चाहिए, कोई भी इंसेक्ट द्वारा वो डैमेज नहीं होनी चाहिए। fruits अगर आप vegetables ले रहे हो तो उन उन पे जो सॉइल है, डस्ट है, उन उनसे वो फ्री होनी चाहिए। एंड आपको over ripe fruits and vegetables भी चूज़ नहीं करने हैं, क्योंकि जो over ripe fruits and vegetables होते हैं उनमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ जल्दी होती है। तो आपने इस हिसाब से सिलेक्ट कर लेने हैं fruits एंड vegetables. सिलेक्ट करने के बाद हम सॉर्टिंग एंड ग्रेडिंग करते हैं fruits एंड vegetables की, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, सॉर्ट करते हैं उनको साइज़ एंड कलर के बेस्ड पे। आप सॉर्टिंग एंड ग्रेडिंग है जो by hand and by any equipment भी कर सकते हो। सॉर्टिंग करने के बाद वॉशिंग करते हैं। जो fruits एंड vegetables हैं उनको वॉश किया जाता है डिफरेंट वेज के साथ, जैसे जैसे कि सोक सोकिंग और agitation in water, wash with cold and hot water and spray waters.
जो vegetables हैं उनको सोक किया जाता है इन डाइल्यूट सोल्यूशन में of potassium permanganate to disinfect them. Vegetables को डिसइनफेक्ट करने के लिए उन्हें dilute solution of potassium permanganate में सोक किया जाता है। एंड स्प्रे वॉशर्स भी यूज़ किए जाते हैं। एंड जो hot water and cold water भी यूज़ किया जाता है। पहले हॉट वाटर से जो है सोक किए वॉश किए जाते हैं ताकि जो जो माइक्रोफ्लोरा है हीटिंग हॉट वाटर की प्रेजेंट होने की वजह से माइक्रोफ्लोरा है जो वो रिमूव हो जाए। एंड हॉट एंड उसके बाद वॉशिंग करने के बाद हम पीलिंग, कोरिंग एंड पिटिंग करते हैं। पीलिंग है जो fruits and vegetables की वो मैनी वेज से हो सकती है, बाय हैंड और विद नाइफ, बाय किसी machine and by heat treatment. अगर आप हीट ट्रीटमेंट देते हो तो उसमें क्या होता है कि जो अपर स्किन है वो लूज़ हो जाती है, आप उसके बाद उसकी पीलिंग कर सकते हो। And peeling by lye solution भी हो सकती है। ले सोल्यूशन कौन सा होता है, हम fruits and vegetables को डिप करते हैं बॉइलिंग कॉस्टिक सोडा वाला जो सोल्यूशन होगा जिसकी स्ट्रेंथ होगी one to two percent for thirty seconds के लिए से लेके टू मिनट्स तक हम fruits and vegetables को डिप करेंगे, ठीक है। तो और ये पीलिंग करने के बाद मैंने आपको मेथड्स बताए हैंड और नाइफ के द्वारा, machine, by heat treatment and by lye solution. इसके बाद हम जो कोर्स एंड पिट्स होते हैं fruits and fruits के, उनको रिमूव कर देंगे कर देंगे बाय हैंड और बाय मशीन। नेक्स्ट स्टेप आता है कोरिंग एंड पिटिंग करने के बाद ब्लांचिंग। ब्लांचिंग में क्या होता है कि fruits and vegetables को ट्रीट कराया जाता है हॉट वाटर या फिर स्टीम वाले मेथड से। इसमें क्या होता है कि ब्लांचिंग का ऑब्जेक्टिव क्या है कि जो स्किन है वो लूज़ हो जाए, जो fruits and vegetables हैं वो सॉफ्ट हो जाएं एंड जो एंजाइम्स उनमें प्रेजेंट है वो इनएक्टिवेट हो जाएं ताकि जो वो आगे मेटाबॉलिज्म ना करें। एंड और क्या होता है कि जो फ्लेवर है वो अच्छा हो जाए, रिड्यूस कर दें उनकी जो एस्ट्रिंगेंसी होती है सम फूड्स में, उसको रिमूव करके रिड्यूस करके फ्लेवर को इन्हांस करते हैं। ब्लांचिंग का पर्पस यही होता है कि जो इनएक्टिवेट कर दें हम सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ताकि जो है स्पॉयलेज फूड की ना हो। ब्लांचिंग करने के बाद कैन फिलिंग की बारी आती है। Can filling में क्या करते हैं, अब जो हमारे जो कैन है उसको स्टीम जेट से वॉश करवाया जाता है, ठीक है। पहले उसे वॉश किया जाता है, फिर उस उसको उसमें से to a steam jet remove any adhering dust और फॉरेन मैटर, ठीक है। बिफोर कैन को फिल करने से पहले उसमें हम सिरप ऐड करेंगे। अगर हम हम fruits को की Canning कर रहे हैं तो पहले हम नीचे सिरप ऐड करेंगे। अगर हम vegetables की Canning कर रहे हैं तो पहले हम नीचे ब्राइन ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये हम क्यों करते हैं कि मीडियम क्योंकि फ्लेवर देने के लिए हम सिरपिंग एंड ब्राइनिंग करते हैं। तो उसके बाद हम आ, हमने आपको बताया कि अगर फ्रूट डाल रहे हो तो सिरप ऐड करो, अगर vegetables की Canning कर रहे हो तो ब्राइन ऐड करो। उसके बाद कैन को फिल कर दो आपके fruits and vegetables से। अलग अलग आप मेथड आपको यूज़ करना है, तो बाय आप मशीन भी कर सकते हो, बाय आप हैंड भी कर सकते हो। Syruping and brining, the can is filled with hot sugar syrup, ठीक है। एंड हम आपको मैंने बताया कि आप, आपने सिरप और ब्राइन आप उस हिसाब से डाल दिया अगर आप fruits and vegetables की सिरपिंग कर रहे हो, Canning कर रहे हो। तो उसके बाद आपको डालने हैं आपका जो fruits and vegetables हैं। जो सिरपिंग हॉट ब्राइन यूज़ किया जाता है one to two percent and जो सिरप की कंसनट्रेशन होती है वो पैंतीस से चालीस परसेंट तक होती है। जो सिरप एंड ब्राइन है वो सेवेंटी नाइन से eighty two degree Celsius temperature हो जब कैन का, तब ऐड की जाती है, ठीक है। तो एक बार हमने नीचे ऐड कर दिया सिरप और ब्राइन, उसके बाद हमने हमारा fruits and vegetables ऐड कर दिए, उसके बाद ऊपर से फिर हम अपन, अपना जो सिरप एंड ब्राइन है उसको ऐड करेंगे एज अ, ठीक है, उसको ऐड करेंगे उसको। फिर उसके बाद हम हेड स्पेस है जो छोड़ देंगे ऊपर से zero point thirty two centimetre metre से zero point forty seven centimetre of can, ठीक है। इसका जो आ, हम ब्राइन और सिरप ऐड क्यों कर रहे हैं, ता जो to improve the taste of the canned product and fill हो जाएं जो इनर स्पेसेस होंगी fruits and vegetables की, वो फिल हो जाएं, इसलिए हम सिरपिंग एंड ब्राइनिंग करते हैं फ्लेवर के लिए एंड स्पेसेस को फिल करने के लिए। सिरपिंग एंड ब्राइनिंग करने के बाद हम लीडिंग और क्लिंचिंग करेंगे, ठीक है। Cans after being filled are covered loosely with lid or passed through the exhaust box. Lidding is lidding को अब रिप्लेस कर दिया गया है क्लिंचिंग से, in which the lid is partially seamed to be can be to the can by a single first roller section और डबल सीमर। जो लिडिंग और क्लिंचिंग है उसमें क्या करते हैं, क्लिंचिंग करते हैं, पार्शली सीम होती है जो लिड होती है, single seam first roller action by और बाय रोलर सीमर। उसके बाद एग्जॉस्टिंग होती है। एग्जॉस्टिंग में क्या होता है कि बाय एग्जॉस्टिंग जो रिस्क होता है कोरोजन का, टिन प्लेट का और डिस्कलरेशन ऑफ प्रोडक्ट का रिड्यूस कर, कर दिया जाता है as the oxidation process is prevented, ठीक है। इसमें हम इसलिए एग्जॉस्टिंग करते हैं। इसमें कैंस को पास करवाया जाता है, हॉट वाटर होता है जो 82 से 87 डिग्री सेल्सियस वाला टेम्परेचर का जो वाटर होता है उसमें से कैन को पास करवाया जाता है। एक मूविंग कन्वेयर होती है by belt through a steam box, ठीक है, तो जिसमें time five to twenty five minute लगते हैं, उसमें से पास करवाया जाता है। एग्जॉस्टिंग के दौरान क्या होता है कि हम उस पर कैन पे कुछ ऐसी गैसेस एक्सपेल करते हैं जो कि प्रिवेंट करें फूड को स्पॉइल से एंड कैन को बल्जिंग से। उसके बाद सीलिंग कर देते हैं। After exhausting the cans are sealed by special closing machine, जिसे हम डबल सीमर बोलते हैं, ठीक है, उससे जो है सीलिंग की जाती है। आप हैंड सीलिंग भी कर सकते हो, सेमी ऑटोमेटिक मशीन होती है उससे भी सीलिंग कर सकते हो, एंड जो फुल्ली ऑटोमेटिक सीमर्स होते हैं उससे भी है आप सीलिंग कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है स्टरलाइजेशन। अब जो हीट ट्रीटमेंट देते हैं कैन को, अगर fruits की Canning की है तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर, अगर vegetables की Canning की है तो one one hundred sixty and one twenty degree Celsius पर हम जो स्टरलाइजेशन करते हैं। क्यों करते हैं? स्पॉइलेज माइक्रो ऑर्गेनिज्म को एलिमिनेट करने के लिए। टाइम है जो एंड टाइम है जो स्टरलाइजेशन ऑफ कैंड फूड का वो डिपेंड करता है size of the can, temperature and rate of heat penetration and pH of the food. Okay, and sterilization के बाद हम वॉशिंग एंड कूलिंग करते हैं। कैन अब क्लोज हो गई हैं, ठीक है, और हमने उनकी स्टरलाइजेशन कर दी। फिर उन्हें पास करवाया जाता है एक डिटर्जेंट स्प्रे से, ताकि जो जो ऊपर उनके ऊपर greases and other material present होगा उसको वॉश करने के लिए, ठीक है। The washing should consist of hot water है जो sixty six six degree Celsius, then the suitable pre rinse and detergent spray wash followed by the fresh warm water rinse sixty six degree Celsius. पहले तो वार्म टेम्परेचर वार्म वाटर है जो उससे जो है कैन को पास करवाया जाता है। उसके बाद जो फ्रेश वार्म वाटर होगा जिसका टेम्परेचर 66 डिग्री सेल्सियस होगा उससे कैन को जो पास करवाया जाएगा, ठीक है। वॉश करने के बाद हम कूलिंग करते हैं। कूलिंग है जो कूलिंग का टेम्परेचर है वो थर्टी डिग्री सेल्सियस से फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस होता है। इसमें कूलिंग में क्या करते हैं कि जो थर्मोफिलिक स्पॉइलेज और कैन रस्ट हो सकती है उसको प्रिवेंट करने के लिए हम कूलिंग करते हैं। If can are cooled much below thirty degree Celsius they are not dry through and rusting well result. अगर आप आपकी जो कैन है वो कूल नहीं होती थर्टी डिग्री सेल्सियस तक तो उसमें रस्टिंग हो सकती है। If the can are cased at temperature much over forty two degree Celsius, अगर उसका टेम्परेचर फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस तक आप आपका रह जाता है तो अब थर्मोफिलिक स्पॉइलेज हो सकती है। तो ज़रूरी है कि कैन का जो टेम्परेचर है वो थर्टी सिक्स से फोर्टी टू के बीचकार ही होना चाहिए। लेबलिंग एंड स्टोरेज, उसके बाद after completion the process canning की लेबलिंग की जाती है, पैकेजिंग की जाती है एंड उसे स्टोर किया जाता है ड्राई प्लेस में। Canning का जो अगर आप स्टोरेज टेम्परेचर है जो स्ट्राइल कैंड मीट प्रोडक्ट का वो ट्वेंटी वन डिग्री सेल्सियस से अबव नहीं होना चाहिए। अगर अबव होता है तो डिटोरेशन जो है जो कॉज होती है।
अब दोबारा से हम एक Canning के process को रिव्यू कर लेते हैं। पहले हमने fruits एंड vegetables को सिलेक्ट किया, सॉर्ट किया उनके साइज़ एंड शेप के बेस पे एंड उसके कलर के बेस के बेस पर भी हम उनसे सॉर्ट करते हैं एंड उनको वॉश करते हैं ताकि जो जो माइक्रोफ्लोरा है सरफेस के ऊपर प्रेजेंट वो रिमूव हो सके। उसमें हम हॉट वाटर स्प्रे से यूज़ करते थे। उसके बाद peeling, coring and pitting use करते हैं। पीलिंग हमने आपको का, काफ़ी सारे मेथड्स बताए थे, बाय हैंड भी कर सकते हो, बाय हीट ट्रीटमेंट भी कर सकते हो। उसके बाद ब्लांचिंग करते हैं इन इनएक्टिवेट करने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म को। ब्लांचिंग हम हॉट वाटर में भी करते हैं एंड स्टीम ब्लांचिंग भी करते हैं। उसके बाद कैन की फिलिंग करनी स्टार्ट करते हैं और सिरप हम यूज़ करते हैं। सिरपिंग तब करते हैं जब fruits की Canning करनी हो, ब्राइनिंग तब करते हैं जब vegetables की Canning करनी हो, ठीक है। नीचे आप सिरप डाल दोगे, उसके बाद अपनी fruits एंड vegetables जो सॉफ्ट हो चुकी हैं ब्लांचिंग के कारण वो डाल दोगे एंड उसके बाद फिर आप सिरपिंग डालोगे, फिर उसकी लीडिंग और क्लिंचिंग करोगे आपकी हेड स्पेस छोड़ के, फिर उसको एग्जॉस्टिंग करोगे, मतलब कि जो आ, ऐसी गैसेस उस पर एक्सपेल करोगे जिसकी वजह से स्पॉइलेज है जो प्रिवेंट हो सके। उसके बाद सीलिंग करोगे, उसके बाद वॉशिंग करोगे ताकि जो जो ऊपर ग्रीसेस वगैरह है कैन के ऊपर जो भी मटेरियल प्रेजेंट है उसको रिमूव किया जा सके एंड उसको फिर कूलिंग करोगे एक एग्जैक्ट टेम्परेचर पर, फिर लेबलिंग एंड स्टोरेज कर दिए कर दोगे Canning की। आज हमने इस video में Canning के process को detail में पढ़ा, तो आप तो आप Canning process आप इससे अच्छे से सीख सकते हो। इससे आग, आ, मतलब और आगे कुछ भी नहीं है Canning का। अगली video में हम Canning की स्पॉइलेज कैसी होती है, Canning के अलग अलग फूड होते हैं जो कैन करते हैं, ठीक है, हम तो उसमें स्पॉइलेज किन किन वजह से होती है उसको detail में डिस्कस करेंगे। तो ये video हमारी यहीं पे समाप्त होती है। Thank you for watching.